जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Career Point पर। दोस्तों आज भारत देश के लिए बहुत ही बड़ा ऐतिहासिक दिन है। आज है दोस्तों 14 जुलाई और आज भारत मिशन चंद्रयान 3 को लॉन्च करने जा रहा है। तो दोस्तों आज जो क्वेश्चन बनने वाले हैं वो आपके मिशन चंद्रयान 3 से हैं और आज का जो टॉपिक है बहुत ही ट्रेंडिंग टॉपिक है। आपके एग्जाम में यहाँ से 2 से 3 क्वेश्चन हर एक एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे आने वाले सभी एग्जाम के लिए। आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो वीडियो के अंत तक बने रहना। अगर आप लोग पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को ऑन कर लेना, जैसे कि आपको ऐसी ऐसी वीडियो मिलती रहे जिससे आप अपने एग्जाम को पहले से प्रिपेयर कर पाएँ। और वीडियो को बहुत ही अच्छे से लगाना है और फ्रेंड्स लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर देना, हर एक बच्चे तक ये वीडियो पहुँचनी चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स आज का वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स चंद्रयान 3 से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम करने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन बनता है, मिशन चंद्रयान 3 को कब लॉन्च किया गया? फ्रेंड्स मिशन चंद्रयान 3 को लॉन्च किया गया है 14 जुलाई 2023 में लॉन्च किया गया है। Option number A right answer होगा। ये भारत का तीसरा मिशन चंद्रयान है दोस्तों, इसको 14 जुलाई 2023 में इसको लॉन्च किया गया है। बात करेंगे दोस्तों चंद्रयान 3 भारत का तीसरा चंद्रमा मिशन है और जुलाई 2019 में चंद्रमा के चंद्रयान 2 का अनुवर्ती है, जिसका उद्देश्य रखा गया है चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव पर एक रोवर को भेजना। इस मिशन का उद्देश्य है चंद्रमा की संरचना को बेहतर ढंग से समझना है, चंद्रयान 3 का मुख्य उद्देश्य। ये आप लोग याद रखना। भेजा गया है 14 जुलाई 2023 को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं दोस्तों, मिशन चंद्रयान 3 को कहां से लॉन्च किया गया है? फ्रेंड्स मिशन चंद्रयान 3 को कहां से लॉन्च किया गया है? तो बात करेंगे दोस्तों कहां से, तो देखिए दोस्तों सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से इसको लॉन्च किया गया है, जो कि श्रीहरिकोटा में। कहां से दोस्तों? मिशन चंद्रयान 3 को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया श्रीहरिकोटा से। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है चंद्रयान 3 को कहां पर लैंड करना है? चंद्रयान 3 को कहां पर लैंड करना है? तो याद रखना चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर चंद्रयान 3 को लैंड करना है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा चंद्रयान 3। नेक्स्ट क्वेश्चन है चंद्रयान 3 को किस रॉकेट से लॉन्च किया गया है? तो फ्रेंड्स याद रखना चंद्रयान 3 को L V M three M four से लॉन्च किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा L V M three M four. L V M three का फुल फॉर्म होता है दोस्तों लॉन्च व्हीकल मार्क 3। याद रखना क्या है इसका full form, launch vehicle mark 3 इसका फुल फॉर्म है। दोस्तों बात करेंगे एल वी एम थ्री की, तो ये दूसरा इसका पुराना नाम अगर हम बात करेंगे तो पुराना नाम था G S L V M K three, ये इसका पुराना नाम है। ये आपसे पूछा जाएगा, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, तो याद रखना है G S L V M K three इसका पुराना नाम है रॉकेट का। नेक्स्ट क्वेश्चन है Chandrayaan 3 के लिए प्रमुख रॉकेट ईंधन का नाम क्या है? चंद्रयान 3 के लिए प्रमुख रॉकेट इंजन का नाम क्या है? तो फ्रेंड्स याद रखना आप सभी C E twenty cryogenic engine. Option number C right answer हो जाएगा C E three, C E twenty cryogenic engine Chandrayaan 3 के लिए क्या है? प्रमुख रॉकेट इंजन। अगला क्वेश्चन है, मिशन चंद्रयान 3 को किसने लॉन्च किया है? मिशन चंद्रयान 3 को लॉन्च किया है इसरो भारत ने लॉन्च किया है। Option number C right answer होगा। बात करेंगे दोस्तों इसरो, इसरो की फुल फॉर्म होती है Indian space research organisation, Hindi में हो जाएगा भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। इसरो की स्थापना की गई थी 15 अगस्त दो उन्नीस सौ उनहत्तर में। 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में इसको स्थापित किया गया था। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु कर्नाटक में। कहाँ पर दोस्तों? बेंगलुरु कर्नाटक में इसरो का मुख्यालय है। आप लोग फ्रेंड्स से याद करेंगे। वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? तो 2023 में इसके अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ। कौन है? एस सोमनाथ वर्तमान में अध्यक्ष हैं। पहले कौन थे? पहले अध्यक्ष बने थे विक्रम साराभाई, ठीक है ना। जब इसकी स्थापना की गई थी उस समय इसरो के अध्यक्ष बने थे विक्रम साराभाई, जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखना। नेक्स्ट है, इसरो ने चंद्रयान 3 के मिशन के कौन से तीन प्रमुख उद्देश्य निर्धारित किए हैं? तो दोस्तों इसके लिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। देखिए दोस्तों, चंद्रमा की सतह पर एक सुरक्षित और नरम लैंडिंग का प्रदर्शन, दूसरा है दोस्तों चंद्रमा पर रोवर की घूमने की क्षमताओं का प्रदर्शन, तीसरा है वैज्ञानिक अवलोकनों का प्रदर्शन करना। चंद्रयान 3 के मिशन के तीन प्रमुख उद्देश्य हैं, तीनों के तीनों आपके सामने हैं। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। इस मिशन चंद्रयान से जुड़े कुछ, कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं। इस मिशन में भारत चाँद की धरती पर एक लैंडर उतारेगा। इस लैंडर में एक रोवर है जो चंद्रमा की धरती पर घूमेगा और वहाँ से कुछ प्रयोग करेगा। लैंडर चाँद पर एक लूनार दिन तक रहेगा। एक लूनार दिन का मतलब है दोस्तों, एक लूनार दिन जो है वो धरती के 14 दिन के बराबर होता है, ठीक है ना। याद रखना, एक लूनार दिन धरती के 14 दिन के बराबर होता है। चंद्रयान 3 के लैंडर की चाँद की सतह पर लैंडिंग के लिए जरूरी है कि वहाँ सूरज निकला हो। लैंडर के लिए सनलाइट जरूरी है। चाँद पर सूरज 14 से 15 दिन सूरज निकलना चाहिए और बाकी 14-15 दिन सूरज नहीं निकलता है। ये आप लोग फ्रेंड्स याद रखना महत्वपूर्ण तथ्य है चंद्रयान 3 के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिशन चंद्रयान 3 भारत का चंद्रमा के लिए कौन सा मिशन रहेगा? तो फ्रेंड्स ये तीसरा मिशन रहेगा भारत का। ऑप्शन नंबर बी आपका फ्रेंड्स राइट आंसर होगा। पहला कब भेजा गया था दोस्तों? तो पहला भेजा गया था 22 अक्टूबर को। 22 अक्टूबर 2008 में पहला मिशन भेजा गया था। दूसरा भेजा गया 22 जुलाई 2019 में। तीसरा भेजा गया है 14 जुलाई को। 14 जुलाई 2023 को भेजा गया है। तीन मिशन लॉन्च कर चुके हैं भारत, तीनों के तीनों आपके सामने है। पहला 22 अक्टूबर 2008 में, दूसरा 22 जुलाई 2019 और तीसरा लॉन्च किया है 14 जुलाई 2023 को। ये आप लोग फ्रेंड्स याद रखना। नेक्स्ट है, मिशन चंद्रयान 3 की थीम क्या है? मिशन चंद्रयान 3 की थीम क्या है? तो दोस्तों साइंस ऑफ द मून क्या है? Science of the moon mission Chandrayaan 3 के लिए थीम रखी गई है। Option number A right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रयान 3 में इनमें से क्या नहीं है? चंद्रयान 3 में इनमें से क्या नहीं है दोस्तों? देखिए लैंडर भी है, रोवर भी है, लेकिन ऑर्बिटर नहीं है। बात करेंगे दोस्तों चंद्रयान 2 की अगर हम बात करेंगे ना, उसमें लैंडर भी था, रोवर भी था और ऑर्बिटर भी, लेकिन इसमें ऑर्बिटर को शामिल नहीं किया गया अब की बार। तो आंसर हो जाएगा option number C. Important point की बात कर लेते हैं दोस्तों, चंद्रयान 2 में लैंडर, रोवर और ऑर्बिटर तीनों थे। चंद्रयान 3 के लिए ऑर्बिटर नहीं बनाया है क्योंकि दोस्तों चंद्रमा के ऊपर चंद्रयान 2 का ऑर्बिटर जो है वो पहले से ही ऑर्बिटर में मौजूद है। चंद्रमा पर जरूरत पड़ने पर इसका इस्तेमाल किया जाएगा। चंद्रयान 3 में ऑर्बिटर के बजाय स्वदेशी प्रोपल्शन मॉड्यूल है, ठीक है ना। क्या है दोस्तों? स्वदेशी प्रोपल्शन मॉड्यूल है, आप लोग याद रखना। अगला क्वेश्चन है, मिशन चंद्रयान 3 में कितने मॉड्यूल हैं? मिशन चंद्रयान 3 में कितने मॉड्यूल हैं? 3 हैं। कितने दोस्तों? 3 मॉड्यूल हैं। कौन कौन से? प्रोपल्शन मॉड्यूल, लैंडर मॉड्यूल और रोवर। 3 मॉड्यूल को शामिल किया गया है। Option number B right answer होगा। फिर से बोल रहा हूं, प्रोपल्शन, लैंडर और रोवर। प्रोपल्शन मॉड्यूल की अगर बात करेंगे, अंतरिक्ष मिशन पर जाने वाले यान का पहला हिस्सा होता है जिसे प्रोपल्शन मॉड्यूल कहते हैं। ये किसी भी स्पेस शिप को उड़ान भरने की ताकत देता है। बात कर लेते हैं प्रोपल्शन मॉड्यूल। अंतरिक्ष मिशन पर जाने वाले यान का पहला हिस्सा होता है जिसे प्रोपल्शन मॉड्यूल कहा जाता है, ठीक है। और लैंडर मॉड्यूल जो होता है चंद्रमा के चंद्रयान 3 का ये दूसरा और महत्वपूर्ण हिस्सा है, इसे ही चंद्रमा पर उतारा जाएगा और रोवर को चंद्रमा की सतह तक सही तरीके से पहुंचाने की जिम्मेदारी इसी की होती है, लैंडर मॉड्यूल की, ठीक है। अब बात करते हैं रोवर की। रोवर दोस्तों चंद्रयान का यह हिस्सा तीसरा हिस्सा है जो रोवर है, जो लैंडर के जरिए चंद्रमा की सतह पर उतरेगा और फिर मूवमेंट कर जानकारी जुटाकर धरती पर भेजेगा, ठीक है ना। ये रोवर का मुख्य कार्य है। तो आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए option number B. Next question है, मिशन चंद्रयान 3 के लैंडर का क्या नाम रखा गया है? तो दोस्तों क्या नाम रखा गया है? तो याद रखना विक्रम नाम रखा गया है। Option number A right answer होगा। जो चंद्रयान 2 भेजा गया था उसके भी लैंडर का नाम क्या था? विक्रम नाम था। ये आप लोग फ्रेंड्स याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट है, चंद्रयान 3 में चंद्रयान 3 के रोवर का क्या नाम रखा गया है? चंद्रयान 3 के रोवर का नाम है प्रज्ञान। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, प्रज्ञान नाम है, आप लोग याद रखना। नेक्स्ट है, चंद्रयान 3 के लैंडर में कितने थ्रोटल सक्षम इंजन है? चंद्रयान 3 के लैंडर में कितने थ्रोटल सक्षम इंजन है? 4। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, चंद्रयान 3 की चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफल लैंडिंग के बाद भारत निर्माण की दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला कौन सा देश बन जाएगा? दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला भारत पहला देश बन जाएगा। Option number A right answer होगा।
चलेगा फ्रेंड्स। और याद रखना दोस्तों L V M three, L V M three जो है वो रॉकेट चंद्रयान को पृथ्वी की कक्षा में स्थापित करेगा। पृथ्वी की ऑर्बिट में पहुंचने के बाद चंद्रयान धीरे-धीरे पृथ्वी की कक्षा में दूस-, दूरी को बढ़ाएगा। दूरी बढ़ाने के लिए ऑन बोर्ड रॉकेट का इस्तेमाल होगा। ये रॉकेट चंद्रयान के साथ जाएंगे। इस चंद्रयान, चंद्रयान चंद्रमा की कक्षा में दाखिल होगा। इसके बाद चक्कर काटते हुए चंद्रयान चंद्रमा की निचली कक्षा में दाखिल हो जाएगा। इसके बाद चांद की सतह पर लैंडर को उतारने की तैयारी होगी। यही इस मिशन को सबसे मुश्किल हिस्सा है। इससे पहले कि विक्रम लैंडर की हार्ड लैंडिंग की वजह से चंद्रयान 2 मिशन खराब हो गया था। चंद्रमा की सतह पर चंद्रयान 3 की सफल लैंडिंग के बाद 6 पहियों वाला रोवर बाहर आएगा। ये लैंडर चंद्रमा का सतह पर चलकर डेटा जुटाएगा और चंद्रमा की सतह की तस्वीरें लेगा, जिसे वो लैंडर विक्रम को भेजेगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, चंद्रयान 1 मिशन को कब लॉन्च किया गया था? फ्रेंड्स इसको लॉन्च किया गया था 22 अगस्त 2008 में। ऑप्शन नंबर बी आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। चंद्रयान 1 को किस रॉकेट से लॉन्च किया गया था दोस्तों? अगर आपसे पूछा जाए तो याद रखना P S L V X L C eleven से लॉन्च किया गया था चंद्रयान 1 को। चंद्रयान 1 की लॉन्चिंग के समय इसरो के अध्यक्ष कौन थे? जी माधवन। कौन थे दोस्तों? जी माधवन अध्यक्ष थे इसरो के। अगला क्वेश्चन है, चंद्रयान 2 मिशन को कब लॉन्च किया गया? फ्रेंड्स चंद्रयान मिशन 2 को कब लॉन्च किया गया था? 22 जुलाई 2019 में। 22 जुलाई 2019 में चंद्रयान 2 को लॉन्च किया गया। Option number A right answer होगा। इसे लॉन्च कहां से किया गया? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से इसको लॉन्च किया गया था। चंद्रयान 2 लैंडर द्वारा चंद्रमा की सतह पर के पास पहुंचने के लिए कुल कितना समय लगा था दोस्तों? 48 दिन का समय लगा था, ये आप लोग याद रखना। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष कौन है? वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष कौन है फ्रेंड्स? तो याद रखना S Somanath. Option number A right answer होगा। पहले कौन थे दोस्तों? पहले अध्यक्ष बने थे विक्र-, कौन? विक्रम साराभाई बने थे इसरो के अध्यक्ष। नेक्स्ट है, भारत ने पहला रॉकेट कब लॉन्च किया था? भारत ने पहला रॉकेट लॉन्च किया था 21 नवंबर 1963 में। Option number C right answer होगा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, चंद्रमा से परावर्तित रोशनी पृथ्वी तक कितने समय में पहुंचती है? तो दोस्तों याद रखना 1.28 सेकंड में चंद्रमा से परावर्तित रोशनी पृथ्वी तक पहुंचती है। Option number B right answer होगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों चंद्रमा से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। चंद्रमा का व्यास कितना है अगर आपसे पूछा जाए तो याद रखेंगे आप सभी 3475 किलोमीटर। चंद्रमा का व्यास कितना है? 3475 किलोमीटर चंद्रमा का व्यास है। चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी की अपेक्षा कितना है? तो याद रखना वन बाई सिक्स है।
चंद्रमा पृथ्वी से कितनी दूर है? तो दोस्तों याद रखना तीन लाख चौरासी हजार चार सौ किलोमीटर चंद्रमा पृथ्वी से दूर है। सबसे पहला चंद्रमा के धरातल पर उतरा मानव अंतरिक्ष यान कौन सा है? तो दोस्तों याद रखना अपोलो 11 है। भेजा किसने था? नासा ने। कब? दोस्तों उन्नीस सौ उनहत्तर में भेजा था, आप लोग याद रखना। सबसे पहला मानव रहित अंतरिक्ष यान चंद्रमा के धरातल पर कब उतारा गया था? तो दोस्तों 1966 में। कब? 1966 में उतारा गया था, आप लोग याद रखना। किसने भेजा था? सोवियत संघ। नाम क्या था? लूना। ये आप लोग याद रखना, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो दोस्तों आपको अगर हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ से 2 से 3 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे। आज का जो टॉपिक अगर आपको अच्छा लगा तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। और पहली बार अगर आप चैनल पर आए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना, जिससे आपको ऐसी ऐसी लेटेस्ट वीडियो मिलती रहेंगी और आप अपने एग्जाम में सिलेक्शन ले पाएंगे। और फ्रेंड्स कमेंट कीजिएगा आपको आज का वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye friends, take care, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।